हेलो दोस्तों, myself Sahiba, welcome to mathslogia. Today I will discuss about meaning and history of psychology. आज के सेशन में हम psychology को बिल्कुल बेसिक लेवल से पढ़ेंगे और उसके मीनिंग और हिस्ट्री को जानेंगे। psychology जो है उसकी उत्पत्ति से संबंधित कुछ आ, जो भी विषय हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना देर करते हुए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। आ, जैसे कि सब आपको जैसे कि स्क्रीन पर दिख रहा है कि मनोविज्ञान का अर्थ और इतिहास, meaning and history of psychology. तो इसके बारे में जैसे हम जानेंगे तो मनोविज्ञान, मनोविज्ञान जो वर्ड है, मनोविज्ञान जो वर्ड है वो दो शब्दों से मिलकर बना है। इसका हम शाब्दिक अर्थ देखें तो वो है मन का विज्ञान। मनोविज्ञान का शाब्दिक अर्थ है मन का विज्ञान। Is that clear? मनोविज्ञान का शाब्दिक अर्थ है मन का विज्ञान। इसी का ही अगर हम इंग्लिश मीनिंग की बात करें तो वो है psychology. इंग्लिश मीनिंग को अगर हम देखें तो वो है psychology. क्या है बच्चों? Psychology. Psychology it's combination of two words, psyche plus logos. पहला वर्ड जो है वो है साइकी और दूसरा जो वर्ड है वो है लोगस। ये जो दोनों ही वर्ड हैं ये लैटिन भाषा के हैं। ये दोनों जो वर्ड हैं वो लैटिन भाषा के वर्ड हैं। एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि psychology जो वर्ड है वो किस भाषा से लिया गया है? लैटिन भाषा से। तो साइकी का जो मीनिंग है वो है आत्मा। साइकी का मीनिंग जो है वो आत्मा है। It's called the soul. And logos, logos का जो मीनिंग है वो है अध्ययन करना, अध्ययन करना, राइट। लोगस का जो मीनिंग है वो है अध्ययन करना, अध्ययन, स्टडी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो psychology है इसका जो पूरा वर्ड है इसका मीनिंग जो निकल कर आता है वो है आत्मा का अध्ययन करने वाला विज्ञान, आत्मा का अध्ययन करने वाला विज्ञान। जो मनोविज्ञान है उसका मीनिंग जो है वो है मन का विज्ञान और psychology का मीनिंग है वो है आत्मा का अध्ययन करने वाला विज्ञान। अब हम जानेंगे कि जो मनोविज्ञान है, जो मनोविज्ञान वर्ड है वो ये किसने दिया या सबसे पहले किसने प्रयोग किया। मनोविज्ञान जो वर्ड है वो सबसे पहले इटली के पोम्पोनोजी महोदय ने, इटली के पोम्पोनोजी, इटली के पोम्पोनोजी महोदय ने प्रयोग किया। psychology जो वर्ड है जो कि दो भाषाओं से मिलकर बना, लैटिन भाषा से मिलकर बना है, दो शब्दों से, साइकी और लोगस। इस वर्ड का जो सबसे पहले प्रयोग किया था वो किया था 1590 में, 1590 में इटली के, ये भी इटली के महोदय थे, मनोवैज्ञानिक थे जो थे रूडोल्फ गोलकाय, रुडोल्फ गोलकाय, रुडोल्फ गोलकाय। तो इज़ that clear? तो चलिए देखते हैं कि जो मनोविज्ञान है, psychology जो वर्ड है, इसका जो मीनिंग है वो है मन का विज्ञान, जो कि सबसे पहले जो प्रयोग किया था वो किया था इटली के पोम्पनोजी ने, इटली के पोम्पनोजी ने। और दूसरा जो इसका इंग्लिश मीनिंग है वो है psychology, जो दो वर्ड से मिलकर बना है, साइकी और लोगस। साइकी और लोगस जो कि लैटिन भाषा के शब्द हैं और जिनका इनका मीनिंग है, साइकी का मीनिंग है आत्मा और लोगस का मीनिंग है अध्ययन करना। इसके संपूर्ण मीनिंग को अगर हम देखें तो है आत्मा का अध्ययन करने वाला विज्ञान, जो कि 1590 में रूडोल्फ गोलकाय ने प्रयोग किया था। ये इम्पोर्टेंट है, दोनों ही एग्जाम में पूछे जाते हैं कि psychology की वर्ड का प्रयोग किसने किया, रूडोल्फ गोलकाय ने। और मनोविज्ञान शब्द का जो सबसे पहले प्रयोग इटली के पंपनोजी ने किया था। तो नेक्स्ट देखते हैं, जैसे कि आप ये जो स्टेटमेंट आपको दिख रहा है कि मनोविज्ञान का अतीत बहुत लंबा है और इतिहास बहुत छोटा है। आज के सेशन में जो पूरा जो टॉपिक है वो सब कुछ इसी के अंतर्निहित है कि मनोविज्ञान का अतीत बहुत लंबा है और इतिहास बहुत छोटा है। जो बच्चे इंटेलिजेंट होंगे वो उसको बहुत अच्छे से समझ लेंगे कि मनोविज्ञान का अतीत बहुत लंबा है। जो ये स्टेटमेंट दिया है, इसके जो ये स्टेटमेंट है वो है जर्मन मनोवैज्ञानिक, जर्मन मनोवैज्ञानिक थे Hermann Ebbinghaus, Hermann Ebbinghaus, Hermann Ebbinghaus. ये जो स्टेटमेंट है वो हरमन हैविंग हॉस का है। हरमन हैविंग हॉस का ये कहना है कि मनोविज्ञान का अतीत बहुत लंबा है। अगर हम मनोविज्ञान के अतीत की बात करें तो ये सैकड़ों वर्षों पहले दर्शन शास्त्र का एक हिस्सा हुआ करता था, उसकी एक शाखा के रूप में था। अगर हम इसके इतिहास को देखें तो वह इतिहास बहुत छोटा है। इतिहास को देखें जो कि सोलहवीं शताब्दी से माना जाता है, सोलहवीं शताब्दी से हमारे सम, अस्तित्व में आया है। और इसको दर्शन शास्त्र से, जैसे कि जो मनोविज्ञान है वो दर्शन शास्त्र का एक विषय हुआ करता था। जो मनोविज्ञान है दर्शन शास्त्र का हिस्सा हुआ करता था। दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान दर्शन प्राचीन समय में मनोविज्ञान दर्शन शास्त्र का हिस्सा हुआ करता था और इसकी एक शाखा के रूप में था, परंतु आधुनिक समय में वो एक अलग विषय के रूप में है। परंतु ये हुआ कैसे, दर्शन शास्त्र से मनोविज्ञान को एक अलग विषय के रूप में किसने किसने प्रतिपादित किया, ये भी एक क्वेश्चन आता है। तो ये क्वेश्चन है जो मनोवैज्ञानिक थे जर्मन निवासी विलियम जेम्स थे, William James, William James, William James थे जिन्होंने 1890 में 1890 में एक बुक लिखी थी। विलियम जेम्स ने 1890 में एक बुक लिखी थी जिस बुक का नाम था principles of psychology, principles of psychology, principles of psychology, principles of psychology जो बुक दी थी विलियम जेम्स ने दी थी। इस बुक को मनोविज्ञान की आधारशिला माना गया था। क्या माना गया था इस बुक को? मनोविज्ञान की आधारशिला, मनोविज्ञान की आधारशिला इस बुक को माना गया था, क्योंकि इस बुक में ही जो विलियम जेम्स थे उन्होंने मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र से अलग किया और एक संपूर्ण विवरण इस बुक के अंदर प्रस्तुत किया, जिसके कारण विलियम जेम्स को ही इसका जनक भी माना जाता है, फादर ऑफ psychology भी माना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, जैसे कि आपके सामने ये तीन पॉइंट्स हैं, देखें इम्पोर्टेंट हैं। <coughs> मनोविज्ञान के अध्ययन का प्रारंभ अरस्तु के समय दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में अनेक शताब्दियों पे अनेक शताब्दियों पूर्व हुआ। जैसा कि मैंने अभी बताया था कि मनोविज्ञान का जो अध्ययन का प्रारंभ हुआ था वो अरस्तु के समय सैकड़ों वर्षों पूर्व दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में था, एक अलग विषय ना होकर दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में था। और दूसरा पॉइंट है, मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र से अलग करने का श्रेय अमेरिकी मनोवैज्ञानिक विलियम जेम्स को जाता है। किसको जाता है? अमेरिकी मनोवैज्ञानिक विलियम जेम्स को जाता है। दर्शन शास्त्र से अलग करने का श्रेय विलियम जेम्स को जाता है। विलियम जेम्स ने 1890 में प्रिंसिपल ऑफ psychology पुस्तक लिखी जो मनोविज्ञान की आधारशिला बन गई। सेम वही बात है कि विलियम जेम्स ने 1890 में एक बुक लिखी थी प्रिंसिपल ऑफ psychology, जो कि मनोविज्ञान की एक आधारशिला मान सकते हैं उसको। उसमें उन्होंने मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र से अलग करके एक अलग विषय के रूप में प्रस्तुत किया।
नेक्स्ट देखते हैं मनोविज्ञान के जनक, फादर ऑफ psychology. दोस्तों फादर ऑफ psychology की अगर हम बात करें तो इसमें आ, दो नेम आते हैं। पहला है William James, William William James, दूसरा है विलियम वुंट। विलियम जेम्स, अगर हम विलियम जेम्स की बात करें तो इन्हें इसी आधार पर मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है कि इन्होंने 1890 में एक जो बुक लिखी थी प्रिंसिपल ऑफ psychology, उसके आधार पर ही इन्हें मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। 1890 में जो बुक लिखी थी principle of psychology, principle of psychology. और जो विलियम जैम विलियम वुंट थे, इन विलियम वुंट ने 1879 में विलियम वुंट ने 1879 में आ, ए, आ, उस आ, जर्मनी के एक लिप्जिंग शहर में जर्मनी के लिप्जिंग शहर में एक प्रयोगशाला खोली थी, जिसके अंतर्गत उन्होंने मनोविज्ञान का अध्ययन किया और मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना था, जिसके कारण जो विलियम वुंट थे इनको संरचनावाद का जनक भी माना जाता था। जर्मनी के एक लिप्जिंग शहर में उन्होंने एक प्रयोगशाला खोली एक प्रयोगशाला खोली जिसके कारण आ, उनको विलियम वुंट को मनोविज्ञान का जनक यानी फादर ऑफ psychology भी माना जाता है। इसके अंतर्गत उन्होंने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान मानते हुए उस पर अध्ययन किया और उनका मानना था कि चेतना की अपनी एक संरचना होती है, इस कारण जो विलियम वुंट थे उनको संरचनावाद का जनक भी कहा जाता है। मनोविज्ञान का क्रमबद्ध विकास। नेक्स्ट है हमारा मनोविज्ञान का क्रमबद्ध विकास। आ, दोस्तों देखो, जैसे मनोविज्ञान जो है उसको एक विषय के रूप में आने में काफ़ी सारी जो बहुत सारी जो साइकोलॉजिस्ट थे अपने अलग अलग विचार दिए थे। किसी ने मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान माना, किसी ने मन का विज्ञान माना, किसी ने व्यवहार का विज्ञान माना। आधुनिक समय में मनोविज्ञान की एक सर्वमान्य परिभाषा हमारे सामने है, वो है कि मनोविज्ञान एक व्यवहार का विज्ञान है। एक मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान मानते हुए ही आज मनोविज्ञान से संबंधित सारी विषय वस्तु तैयार है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मनोविज्ञान को लेकर जो इसकी हिस्ट्री पर ही हम बातचीत कर रहे हैं। तो जैसा कि हम इन टॉपिक्स को भी जान लेते हैं कि मनोविज्ञान का जो विकास हुआ था, जैसे जैसे उसमें जैसे जैसे जो नई नई चीज़ें थी वो बढ़ती चले गई, जो पुरानी मान्यताएँ थी उनको रद्द करते चले गए जो साइकोलॉजिस्ट थे वो देखते हैं हम। तो सबसे पहले जो मान्यता थी मनोविज्ञान को लेकर वो थी आत्मा का विज्ञान। क्या थी बच्चों? आत्मा का विज्ञान। सबसे पहले जो मान्यता थी वो थी soul of science of soul, आत्मा का विज्ञान। इसके जो समर्थक रहे थे वो थे प्लेटो, अरस्तु और Descartes. Is that clear? Plato, अरस्तु और डेकार्ट इसके समर्थक रहे थे। इनका मानना था कि जो मनोविज्ञान है वो आत्मा का विज्ञान है। और जैसा कि ये जो मान्यता थी या जो ये विचार था ज़्यादा समय तक नहीं चला। ये विचार जो आया था वो सोलहवीं शताब्दी में आया था। जो ये विचार था वो सोलहवीं शताब्दी में, किस शताब्दी में? सोलहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में आया था। और इस मान्यता के जो ये समर्थक थे इनका मानना था कि मनोविज्ञान एक आत्मा का विज्ञान है। और जो आगे टाइम में आने वाले जो मनोवैज्ञानिक थे उनका मानना था कि आत्मा की अपनी कोई संरचना नहीं होती, ना ही ये दिख सकती है, तो इसको एक अध्ययन का केंद्र बिंदु कैसे मान सकते हैं। तो जैसे जैसे सोलहवीं शताब्दी में ये परिभाषा आई, फिर इसको नकार नकार दिया गया। और जो अगली परिभाषा जो मनोविज्ञान की आई थी वो थी हमारी मन का विज्ञान। अगली जो परिभाषा थी वो थी मन का विज्ञान। <coughs> जो साइकोलॉजिस्ट हुए थे उन्होंने मनोविज्ञान को मन का विज्ञान माना था। इसके जो समर्थक थे वो थे पंपनोजी, रूसो Kant Locke, Pomponazzi Rousseau Kant Locke, Pomponazzi Rousseau Kant Locke इस मान्यता के समर्थक थे। इन्होंने जो पहले जो परिभाषा थी कि मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है, उसको नकारते हुए अपना एक विचार प्रस्तुत किया कि psychology जो है वो मन का विज्ञान है। और जो ये विचार आया था वो सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में, सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में जो ये विचार आया था वो सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में आया था। इस मान्यता के जो समर्थक थे उनका मानना था कि मनोविज्ञान मन का विज्ञान है, उसको ही उन्होंने मनोविज्ञान के अध्ययन का केंद्र बिंदु माना, मन को ही मनोविज्ञान के अध्ययन का केंद्र बिंदु माना। इसके बाद नेक्स्ट जो विचारधारा आई थी वो थी चेतना का विज्ञान, science of consciousness. Science of consciousness जो विचारधारा थी वो उन्नीसवीं सद उन्नीसवीं सदी में आई थी। मन के विज्ञान की जो विचारधारा थी वो दो वर्षों तक चली थी। उसके बाद उन्नीसवीं सदी में मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना गया था, जिसमें 1879 में विलियम वुंट ने विलियम वुंट ने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान मानते हुए लिप्जिग शहर में एक प्रयोगशाला खोली थी। लिप्जिग शहर में एक प्रयोगशाला खोली जिसमें उन्होंने एक प्रयोगशाला खोली। देखें बच्चों के जो चेतना का विज्ञान जो माना था 19वीं सदी में ये विचार आया था, जो कि 1879 में विलियम वुंट ने अमेरिका के लिप्जिग शहर में एक प्रयोगशाला खोली थी, जिसके अंतर्गत उन्होंने मनोविज्ञान का अध्ययन किया। उसको चेतना का अध्ययन मानते हुए उनका मानना था कि जो मनोविज्ञान है उसकी अपनी एक संरचना होती है और चेतना को ही मनोविज्ञान के अध्ययन का केंद्र बिंदु माना। इसके बाद नेक्स्ट जो विचार आया वो था व्यवहार का विज्ञान। इस विचारधारा के जो समर्थक रहे वो थे वुडवर्थ, स्किनर, मैकडूगल, इस विचारधारा के जो समर्थक थे वो थे वुडवर्थ, स्किनर, मैकडूगल। इन्होंने मनोविज्ञान की जो पहली, जो दूसरी, जो पहली, दूसरी, तीसरी सारे विचारों को नकारते हुए अपनी एक परिभाषा दी कि मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है और मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान मानते हुए ही आज आज भी मनोविज्ञान का ये परिभाषा सर्वमान्य है और ये जो विचार आया वो बीसवीं सदी में आया। ये विचार बीसवीं सदी में आया कि मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है और <clears throat> इसी को ही मनोविज्ञान के अध्ययन का केंद्र बिंदु माना। 1913 में जेबी वॉटसन ने 1913 में जेबी वॉटसन ने अमेरिका के हॉपकिंस यूनिवर्सिटी में व्यवहारवाद की नींव रखी। जो व्यवहारवाद की नींव 1913 में जेबी वॉटसन ने रखी थी और 20वीं सदी के प्रारंभ में मनोविज्ञान जो है व्यवहार का विज्ञान स्वीकार किया जाने लगा और जब से लेके आज तक मनोविज्ञान व्यवहार का ही विज्ञान बना हुआ है। अगर बच्चों हम इसकी जो मनोविज्ञान की समय समय पर जो विचारधाराएं आई थी, आ, ये वैसे तो इम्पोर्टेंट हैं, पर जैसे अगर किसी को याद नहीं होती हैं तो I have also a trick, जैसे कि आँख में चावल गया, आँख में चावल गया, इसको आँख में चावल गया ये ट्रिक है, इसको इस ट्रिक से हम याद भी कर सकते हैं। जैसे कि आँख, आँख में चावल गया, आँख से बना आत्मा, माँ से बना मन, चा से बना चेतना और वा से बना व्यवहार। आँख से बना, आँख से बना आत्मा, माँ से बना मन, चा से बना चेतना और वा से बना व्यवहार। आँख में चावल गया, इजीली याद भी हो जाएगा और ये इजी भी है। अब नेक्स्ट है, सर्वप्रथम मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर मन का त्याग किया, फिर अंततः चेतना का त्याग कर कर व्यवहार का विज्ञान बन गया। सर्वप्रथम मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर मन का त्याग किया, फिर चेतना का त्याग कर कर अंततः व्यवहार का विज्ञान बन गया। तो जो ये स्टेटमेंट है वो वुडवर्थ का है। किसका है? वुडवर्थ का। ये जो स्टेटमेंट है वो वुडवर्थ का है, जिन्हों जिनने जिनका मानना था कि मनोविज्ञान ने सबसे पहले आत्मा का त्याग किया, यानी आत्मा का विज्ञान की जो परिभाषा थी उसको नकारा, फिर मन के विज्ञान की जो परिभाषा थी उसको नकारा, अंत में चेतना की परिभाषा को नकारते हुए आधुनिक समय में वो एक व्यवहार का विज्ञान बनकर हमारे सामने है। तो बच्चों आज का ये सेशन था।
इसमें प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा, और अगर प्लीज़ हमें सपोर्ट ज़रूर करें। अगर कुछ कमी हो या जो भी हो अपना सजेशन प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तब तक के लिए keep watching. Thank you, thank you very much.